चलिए, अब काम करते हैं, केडिया नॉमिक्स के फाउंडर सुशिल केडिया को जोड लेते हैं सुशिल जी गुड बारिंग, बहुत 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 शुक्रिया जोडने के लिए सुरी आज थोड़ा लेट आया आपके पास आज रॉकेट कॉल से शुरुवात करेंगे, आज की रॉकेट कॉल क्या होगी, बताईए आपके इतने ज्यादा रॉकेट कॉल हैं इस वक्त बजार में, शॉट्टम इंडेक्स की बात अपनी जगह पे शुरू करते हैं, मुझे यह जो चाल शुरू हो चुकी, अगले साल-डेड़ साल में जिलेट 10,000 हो जाएगा तो कोई भी आश्चरे नहीं होगा, और यह 10,000 पे भी थमेगा नहीं, कोई 5 साल का व्यू ले तो मेरे को लगता है, यहां से, यह पांच अजार का 25,000 होते लग सीधा डबल होते लग रहा है, तो यह ग्लैक्सो है, यह फाइसर है, यह जो बढ़िया क्वालिटी की MNC कंपनी जो ओवर वैल्यूएशन में एक क्रेक्शन की साइकल में फस्ट ले थी, इन सब में लॉंग टर्म ब्रेकाउट्स आ रहे हैं, तो इनको 19,000 की निफ्टी से म प्लेस पे, तो देखे जैसे बॉंबे टाइंग की आपको चार्ट मैंने अप्रेल के महीने में भी, पचास में हमने बात की थी, डेड़ सो हो जाएगा और फिर असी में भी उसको रिंफसाइस किया, लास्त तीन-चार दिन की जो प्रॉफिट टेकिंग आई है ना, उसके बावजुद भी अनुज यहां से लगता है कि इसको बेच देने का मतलब है, और लेने का जी कर रहा है, और देखे आज जैसे फड़ा ग्रीन टिक आना शुरू हो गया, तो इंट्राडे में जब भी इसके इंदर आ गया रिवर्सल ब्रेकाउट, बॉंबे डाइंग वाप जटके में आपको स्टॉप लॉस नहीं लेना पड़े, तो इसके उपर भी कहीं तक जा सकता है, रखना पड़ेगा च्छे मिने स्टॉप और इंडिया गुल्स रियालिटी, ऑन दे सेम फ्लेवर, इंडिया गुल्स रियालिटी में भी जो ब्रेकाउट बन रहे हैं, एक अ सोबरा रियालिटी में शॉट भी कर दे सिगनल आने पर, तो सकता है, डीलेफ में शॉट भी कर गएं, तो विदिन दे सेक्टर्स रोटेशन काफी हैं, और अडानी ग्रूप के मेरे वो सारे स्टॉक्स अब अच्छे खासे भागते लग रहे हैं, अगर मैं आपको यह सारे नाम दिखा हूं, देखिए, अडानी ट्रांस्मिशन एक नो ब्रेनर चार्ट है, यह चला ही नहीं, और जैसे यह जैसे यह आठ सो के उपर जाएगा, इसमें एक मिकैनिकल बाइट रेड आ जाएगा, दो हजार की चाल तक का, पॉसिवल है दो हजार, हम कंजर्वेटिसम के खेलेंगे, अडानी ग्रीन देखिए, नो ब्रेनर चार्ट है, यह साइडवेस कंसॉलिडेशन देता जा रहा है, जैसे हजार दस के उपर चलेगा, इसमें सीधे सोला सो की चाल शुरू हो जाएगी, एंडी टीवी पे मारी कई बार बात हो चुकिए, उसमें आउंगा दो म स्टॉक्स में बहुत जादा वॉलेटाइल है, और चलते-चलते कुछ कुछ क्विक्ली स्टॉक्स अगर मैं एड़ कर सकूं आज, तो देखिए, जी टेले फिलम में बहुत बड़ा स्ट्रॉक्चरल मूव आ रहा है, अब मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता कि जी में से जो भी जहर निकलना था, वो निकल चुका है, नहीं निकल चुका है, उसे पॉलिटिकल बाते हैं, पर फ्योर चार्ट की नजर से अगर आप देखो इसको, तो यह देखिए, दो हजार बीस के लो से यहां तक जो था यह लाज लांग टम एवी सी वेव था और यह बी वेव हो गया, जिस तरह की रॉकेट मूव, एक सो साथ से तीन सो असी तक आई थी, दो हजार इक्टीस में, सिमिलर नेचर की एक मूव, मुझे चार सो चालिस तक जाने की पूरी संभावना दिखती है, स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, तो एक सो अठासी नब्बे के का बाव है, हर पुल बैक में इसको लिया जाए, और उतना ही काम कीजिए जितनी आप डिलिवरी संभाद सको, भले फ्यूचर से बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है स्टॉक, मुझे नहीं पता कि सोनी इसको एकदम एक्स्पीडिशियसली टेक ओवर कर लेगा, या इसकी सार के सारे लेके बैठी है मुझे लगता है पचास परसंट, सो परसंट है सारे छे मेने में दे देंगे नहीं कीडिया साब, यकिन मानिए जुबलेन फूट्स गए जमाने छोड़ दिया, अब पसंद नहीं है पीजा, बहुत परहेस करता हूँ मैं इसका अचा, सब्सक्राइब पानिए बताइए कि अब मेरे पसंद वेस्ट लाइफ है, यकिन मानिए अचा, मैं आपका दो स्टॉक्स पर व्यू चाहूँगा, आटो स्पेस में, और वो है मारुती और एक अशोक लेजन्ड है, सारे स्टॉक्स ने अपने प्रिवियस है को काटा, एक स्टॉंग मूव दिया, अभी तक मारुती अपने उस प्रिवियस है को डिसाइसिवली बा आपको एक धारन से बताता हूँ, यह जो मारुती की नीचे से जो चाल है, यह एक रैली है, यह मल्टिप्लाइर इफेक्ट नहीं आएगा, इस चार्ट में जब तक यह वापस साथ जार की तलटी को नहीं चुएगा, बुरी तरह से इसमें रौंग साबित हो सकते हैं, ऐसा जो के एक और Z हो जाएगा, आप एक छिलका और अट कर दोगे, तो प्यास प्यास ही रहेगा, वो फूल गो भी नहीं बनने वाला है, वो प्यास ही रहेगा, प्यास के छिलके हैं, जो लेयर पर लेयर जायर कर रहे हैं, अगर मारुती इस तरह के कोलैप्स पर आता है, पिछ सारा का सारा ये जो फ्लो है ना ये पूरा इस एरिया में ये आने वाले कुछ वर्षों के लिए बहुत बड़ी तेजी का परिचायक है और बड़ी तेजी जब तक एक फाइनल करेक्शन नीचे का आके लॉंग टेम इंवेस्मेंट्स के स्टॉप लॉस नहीं लगवा देता ह जिस दिन हमारे पास प्रॉपर सेल सिगनल आएगा हम सेल करेंगे हम सारे नियू है इसको इगनोर करेंगे और आते हैं अब आपके दूसरे परशने पर अशोक लेलेंड पर तो करीब करीब वही बात अशोक लेलेंड में भी है देखिए यह जो डबल टॉप बन गया या ए अशोक लेलेंड को आपका व्याइज कीजिए वह सब 20 साल पहले होता था अब नहीं हो सकता हैं से और दो दिन तीन की ट्रेडिंग करके दन नहीं जोड़ पाएगा तो मैं अशोक लेलेंड को आवाइड लिस्ट पर रखूँगा जब भी सेल सिगना बेचूँगा मुझे लेना ही नहीं है ओके सुषिल जी दो स्टॉक्स पर और मैं आपका व्यू जाना चाहता हूं एक तो रिलाइंस जिसमें कल फाइनली एक ब्रेक आउट आया इतने टाइम के बाद और एक जो आपकी बहुत शांदार कॉल रही बीसी इसमें क्या प्रॉफिट बुक करें आप अरे मेरी बीसी को पोजिशन को टोक मत लगा और मुझ बारा सुपी बेचेंगा उसको ठीक है पर मैं उचार्ट दिखाऊंगा ज़रूर आपको देखें रिलाइंस में क्या हो रहा है जो रिलाइंस के बिल्कुल प्रेमी नहीं वेश्ट प्रेम है स्टॉक से वो इस चीज क सुन करके खुश हो जाएंगे कि रिलाइंस को चारजार का भाव दिखाना है और बहुत ज्यादा टाइम में नहीं साल लेड़ साल में पर चारजार तक जाने के लिए इसको एक बार वापस नीचे अपने आपको पठकना पड़ेगा 2200 तक क्योंकि जो स्ट्रक्चर आप द जिसमें एक अंतिन चरण बाकी है निफ्टी भले वो 15,000 होगी की नहीं होगी 16,000 होगी की नहीं होगी रिलाइंस का फाइनल डाउंटम बॉटम यह 2150 है और मुझे लगता है एक बार और यह इधर आएगा तब इसको लेके मजा आएगा क्योंकि अभी जो इमीजेट टर मे अबर के दूसरे स्टॉक्स हैं पर अगर कोई बजार में हो हंगामा आ गया और अगर दुवारा रिलाइंस 22 में मिल गई तो एक लाइफटाइम स्टील होगी इसे चुरा लेने का मौका होगा यह 244 जो चाल चलेगी इसके लिए मैं इंतजार करूंगा कि कैसे भी सेल सिगन चरीर कोगी उस भगदड़ में आप कुछ लेने जाए जब बाहर फेकना होगा तो बीड़ आपको फेकेगी तो हमने तो जब इंट्री ले लिए उसके बाद हम अपने स्टॉप लोस इसको डे बाइडे बस ऊपर कर रहे हैं यह देखिए जो लास्ट का स्टॉप लोस था हम इसको यहां कर देंगे और यह स्टॉप लोस अपने आप हमारे को सभालते रहेंगे तो हमने प्रीवियस स्टॉप लोस बना भी अख़डे रहेंगे जाने दीजिए इसको आट सो शाड़े आट सो तक जाने दीजिए बाइबएक के पर तो जाए कम से कब ठीक है बाइब की साथ केडिया जी बताता है तो अगला प्लान क्या है इसमें रिलाइंस में हम लोगों को इंजार करना चाहिए कि वो 4,000 का लेकि सुशील जी का भी हुआ हाँ सुशील जी का भी हुआ डिस्क्लोजर भी हमारे अपनी कंपनी है इसलिए आप किसी और की राए जरूर लीजेगा लेकि इससे पहले दो इवेंट भी है इसमें एक बहुत बड़ा इवेंट होगा AGM और एक इसकी लिस्टिंग अभी देट नहीं आई अपका अभी देट नहीं आई लेकि जुनाई अगस्त में होती है विससे मोस्ट प्रवेबली अगस्त में हो जाएगा तो जियो फिनेंशल सर्विसेस की लिस्टिंग दिवाली से पहले मुझे लगता हो जाएगी और उससे पहले कि AGM होगी मैंने हमेशा है कहा कि अगर आपको रिलाइंस ट्रैक करना है समझना है तो सिर्फ AGM की स्पीच को ध्यान से सुनिए पूरे साल कुछ नहीं करना आपको खाले उस स्पीच को सुनिए और याद कर लीजिए